हेलो फ्रेंड्स, सो इस वीडियो में हम rest opearator के बारे में डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली rest opearator करता क्या है कि फंक्शन के आर्गूमेंट को ये array में कन्वर्ट कर देता है। ओके, चलिए एग्जांपल के थ्रू देखते हैं। तो सिंपली मेरे पास मैं करना क्या चाहता हूँ कि मैं एक फंक्शन को कॉल करूँगा जो कि स्टूडेंट के नेम को प्रिंट करेगा कंसोल में। ओके, तो सिंपली मैं एक फंक्शन बना लेता हूँ यहाँ पे एंड सो लिस्ट। ओके, ये एक फंक्शन है जिसमें मैं स्टूडेंट के नेम को पास करूँगा और ये यहाँ पे उन सारे स्टूडेंट के नेम को शो करेगा। ओके, तो मैं एज ए इनसाइड पैरामीटर इसमें पास करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे स्टूडेंट का नाम पास कर देता हूँ सीता, गीता एंड राम। ओके, ये थ्री स्टूडेंट जो हैं मैं शो लिस्ट वाले फंक्शन में पास कर रहा हूँ और मुझे इनको कंसोल में कंसोल करना है। ओके, तो ट्रेडिशनल तरीके से हम किस तरीके से करते हैं कि हमारे पास जितने पैरामीटर होंगे उतने यहाँ पे हमें वेरिएबल बनाने होंगे। तो मैं सीता के लिए एस बना लेता हूँ, गीता के लिए जी एंड राम के लिए आर. ओके, एंड मुझे जस्ट इनको अगर शो कराना है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे कंसोल करूँगा, console dot log and S, सारे वेरिएबल को यहाँ पे मैं कंसोल करूँगा। ओके, तो गीता के लिए जी है तो यहाँ पे जी डाल देंगे एंड एस आर है हमारा राम के लिए। चेक कर लेते हैं अभी हम। तो आप देख सकते हो कि इस तरीके से हम जितने भी स्टूडेंट को हमने फंक्शन में पास किया था उन सबको हम इस तरीके से दिखा सकते हैं। ओके, अब दिक्कत यहाँ पे ये है कि हमें पता नहीं है कि यहाँ पे दो ही नाम होंगे या फिर चार होंगे या फिर अनलिमिटेड होंगे, कितना भी हो कितना भी हो सकते हैं। मैं इसमें दो दो तीन और नेम ऐड कर देता हूँ। ओके ओके तो अब क्या होगा कि इन सारे नेम में जितने को मैंने यहाँ पे वेरिएबल बना करके कंसोल कराया उतने ही नाम यहाँ पे प्रिंट हो गया। बट मैं चाहता हूँ कि ये सारे नाम वहाँ पे प्रिंट हो जाए और ये डायनेमिक हो जाए, इसमें कंडीशन ना हो कि मुझे बार बार अगर मैं एक नाम को प्रिंट करूँ, एक नाम यहाँ पे पास करूँ किसी फंक्शन में तो एक ही नाम को प्रिंट करे, अगर मैं दस करूँ तो दस को करे, यानी कि ये डायनेमिक हो जाए। यहाँ पे ये मैनुअली नहीं करना पड़े कि यहाँ पे अगर दो नाम और बढ़ गए तो यहाँ पे हमें दो और वेरिएबल बनाने पड़ेंगे। तो यहाँ पे काम आता है हमारा rest opearator. ओके, तो rest opearator क्या करेगा कि ये जितने भी डेटा हम यहाँ पे पास कर रहे हैं ना, उनको एक array वेरिएबल में कन्वर्ट कर देगा। ओके, तो सिंपली मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बना लेता हूँ नेम्स। ठीक है, अब ये सिंगल वेरिएबल है। अगर मैं इसके पहले थ्री डॉट इस तरीके से लेता हूँ तो ये हमारा होता है rest opearator। अब क्या करेगा, ये जो वेरिएबल है ना, अब ये एक array है और इसमें ये सारे डेटा है। यहाँ पे हम लॉग करके देख लेते हैं, डॉट लॉग, एंड यहाँ पे हम नेम्स को लॉग कर लेते हैं। तो जो हमारा rest opearator है उसका काम यही होता है कि जो भी फंक्शन में हम पैरामीटर पास करते हैं उसको ये एक array में कन्वर्ट कर दे। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे वो सारे जितने भी नाम हमने पास किए थे वो सारे array में आ गए हैं। अब array में आ गए हैं तो यहाँ पे किसी डेटा को हटाओ या फिर रखो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ओके, ये हमारा code चलते रहेगा। तो अब हमें क्या करना है आप समझ गए होंगे। तो सिंपली अब हमें यहाँ पे लूप चलाना है और सारे डेटा को दिखा देना है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, इससे पहले मैंने आपको एक वीडियो कई सारे मेथड बताए हैं आपको जो array पे रन होते हैं। मैं यहाँ पे फॉर ऑफ लूप का यूज करूँगा जिसमें नेम होगा, नेम ऑफ नेम्स। ये फॉर लूप का एक अलग सिंटेक्स है, इसके बारे में मैंने वीडियो बना रखा है, आप वहाँ पे जाकर देख सकते हो। तो बेसिकली नेम क्या करता है ना, ये नेम रिप्रेजेंट कर रहा है हर एक नेम को। जैसे फॉर लूप में होता था ना कि हम आई बनाते थे, तो उसी तरीके से यहाँ पे नेम है एंड नेम रिप्रेजेंट कर रहा है हमेशा array के जितने भी डेटा हैं, कि जितने भी एलिमेंट हैं उन सबको। तो नेम ऑफ नेम्स, नेम्स क्या है हमारा array है, तो array का हर एक डेटा को रिप्रेजेंट करेगा ये वाला नेम। तो सिंपली हमें यहाँ पे क्या करना है, कंसोल कर देना होगा, console dot log name. Okay, तो अब यहाँ पे देखोगे कि ये सारे नेम को कंसोल करेगा। ऑलराइट, तो आप यहाँ पे देख सकते हो सीता भी आ गई, गीता भी आ गया, राम भी आ गया। मैं यहाँ पे यदि ऐड करता हूँ तो भी आप देखोगे कि अब हमें यहाँ पे कोई भी वेरिएबल बना करके उसे अलग से कंसोल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब ये हमारा code हो गया डायनेमिक। ओके, तो आप देख सकते हो कि rest opearator कितना यूजफुल है। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक कीजिए, और कोई डाउट हो तो आप कमेंट में लिख के मुझसे पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपका रिप्लाई करूँगा। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में।